YouTube पर quality content की कमी नहीं है, बस उन्हें परकने में समय लगता है ऐसे में higher mathematics पर वीडियो ढूनना और भी मुश्किल चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मैं आपके लिए और वीडियो लाता रहूं Now, let's begin Hello friends, welcome back to the another video of this playlist Make sure that you have watched our previous video The previous video में हमने देखा था primitive nth root of unity क्या होता है और cyclotomic polynomial क्या होता है और हमने ये भी जाना था कि कैसे हम find कर सकते हैं cyclotomic polynomial वहाँ पर हमने देखा था कि दो तरीके हैं हमारे पास जिनसे हम find कर सकते है cyclotomic polynomial पहला तरीका है by simply using definition और जो दूसरा तरीका है वो है by using result जहां पर recurrence relation use होता है तो इस example को solve करने के लिए भी हमारे पास दो method है पहला method है by simply using definition और जो दूसरा method है वो है by using result जो कि है recurrence relation result system कहते है तो यहां पर इस वीडियो में हम क्या करने वाले है इस वीडियो में हम find करने वाले है first five cyclotomic polynomial वो हम यहां find करने वाले इसलिए इस वीडियो को मैंने दो पार्ट में बनाया है पहले पार्ट में हम बात करेंगे first method से इस वीडियो में हम बात करेंगे second method से तो इस वीडियो में हम बात करने वाले first method की मदद से हम find करने वाले cyclotomic polynomial जो कि हाँ user करेंगे हम लोग result तो बढ़ते हैं इसके solution part की तरफ तो हमें basically यहां क्या करना है हमें find करना है cyclotomic polynomial ठीक है अब cyclotomic polynomial find करना है वो भी first five cyclotomic polynomials find करना है that means आपको पता है cyclotomic polynomial कि से denote करते है 5n of x से denote करते है अब first five बोला है that means we have to find 5 1 of x 5 2 of x 5 3 of x up to 5 5 of x यह polynomials हमें find करने है ठीक है बात करते है सबसे पहले 5 1 of x को चोलो ले ले लेते है 5 1 of x को अब 5 1 of x का basically मतलब क्या है हम result यूज कर रहे न तो result में मैंने आपको बताया है कि यहाँ पर जो भी n है उसके divisors यहाँ पर लेन के find out करना है but one का divisor itself one होता है that means 5 1 of x हैगा तो 5 1 of x के लिए initially recurrence relation में भी initial condition आपको पता होती है यहाँ पर हमें इनिशल condition पता होना चाहिए फिलाल हमें इनिशल condition नहीं पता है तो हम लोग क्या करेंगे 5 1 of x find करना पड़ेगा ठीक है कभी भी recurrence relation में initial condition हमें find करना पड़ता है या फिर हमें वो चीज़ें पता रहती है फिलाल हमें यहाँ नहीं पता है हमें लोग फाटक से इसको find कर लेंगे अब 5 1 of x क्या होता है वो आपको मैं बता देता हूँ basically हमें क्या करना है x raise to the power n minus 1 x raise to the power is equal to 1 इसका solution find करना है but anyhow फिलाल क्या है 1 है तो जैसी n की value में 1 लिख दूँगा तो वो linear बन जाएगा क्यों primitive है क्योंकि दोनों condition satisfy कर रहे पहला condition था x raise to n is equal to 1 आना चाहिए और जो कि दूसरा condition था x raise to the power m is not equal to 1 where m is less than n और m भी एक positive integer है यहाँ पे m की choice भी बनती नहीं है क्योंकि n हमारा खुद 1 है जैसी m 1 हो जाएगा तो m की value कोई बनती नहीं है इसलिए हमारा जो first cyclotomic polynomial बन जाएगा वो होगा इसका factor x equals to 1 उसका root है तो factor क्या बन जाएगा x minus 1 तो यहाँ से हम बोल सकते हैं जो की हमारा first cyclotomic polynomial आएगा वो आएगा x minus 1 I hope guys 5 1 of x आपको समझ में आ गया होगा ठीक है basically 5 1 of x हमें क्या करना है हमें products of factors लेने है जो की primitive होगा तो x raise to n मतलब x raise to 1 is equals to 1 है इसके roots कितने है total 1 है और primitive roots कितने है वो भी एक ही root है तो obviously उसका primitive root भी एक ही है ठीक है total के roots कितने exist करते है एक ही root exist करता है और वो भी हमने चेक किया वो भी primitive निकला ठीक है तो यह primitive root है इसलिए first five one of x आपको मिल गया यह हमारा first cyclotomic polynomial बात करते है second cyclotomic polynomial जिससे five two of x से denote किया जाता है अब five two of x से denote किया जाता है और आप हम use कर रहे है result result on the method use कर रहे है तो result recurrence relation क्या बोलता है two जो है उसका आपको लेना है divisors लेने यहां पर हमेशा आएगा x raise to the power n minus one बढ़ यहां पर two की बात कर रहे है तो x square minus one is equals to five one of x into जो कि two है उसका हमें divisors लेने जो कि है five one of x into five two of x अब x square minus one is equals to five one of x हमें अभी पता चला है जो कि यह x minus one यहांज हम find कर सकते है five two of x five two of x क्या होगा five two of x अपनी जगह यह नीची चले जाएगा यहांपर divide हो जाएगा जो किया गया x minus one यहांपर a square minus b square दिख रहा है तो हम यूज का सकते a plus b a minus b तो हमें मिल जाएगा x plus one into x minus one denominator में भी है x minus one is equals to five two of x that means five two of x guys कितना आ जाएगा x minus one x minus one get cancelled simply मिल जाएगा x plus one तो हमें मिल गया five two of x कितना मिल गया x plus one मिल गया यहांचे हम बोल सकते five two of x is equals to x plus one यह है हमारा second cyclotomic polynomial and this is our first cyclotomic polynomial I hope guys कि आपको second cyclotomic polynomial समझ में आया होगा कि हमने कैसे इसको find out किया बात की जाए third cyclotomic polynomial की तो उसके लिए में लेना पड़ेगा x cube minus one is equals to अब ठीके factors लेने जो कि क्या क्या है वो जो कि है five one of x into five three of x ठीक है अब x cube minus one को मैं one को लिखूँँगा one cube is equals to five one of x हमें अभी पता निकाला है हमने x minus one into five three of x अब five three of x अपनी जगह पे अब ये five x minus one वा जाएगा तो डिवाइड हो जाएगा that is x cube minus one cube whole term upon x minus one अब देखो five three of x is equals to यहापे आपको दिख रहा होगा formula a cube minus b cube जो कि इसका formula होता है a minus b product में a square plus a into b that is x into one is x plus b square that is one whole term upon x minus one again x minus one x minus one term get cancelled we will get five three of x is equals to x square plus x plus one finally हमने हमारा find कर लिया है third cyclotomic polynomial आए होगा इस आपको समझ में आगा होगा कि third cyclotomic polynomial हमने कैसे find किया अब हम find करने जा रहे है fourth cyclotomic polynomial जिसे five four of x से भी denote किया जाता है तो उसके लिए हमें क्या लेना पड़ेगा x raise to four minus one is equals to अब four के हमें दिवाइस लेने that is five one of x into five two of x into five four of x five one of x अभी निकाला जो कि है x minus one अभी अभी हमने five two of x निकाला जो कि है x plus one into five four of x जो कि हैं पर x raise to four minus one तो five raise to four x को यहीं पर रख देंगे five four of x को यहां पर क्या जाएगा x raise to four minus one whole term upon x minus one into x plus one जा फिर इसको हम शॉर्ट में लिखे identity यूज करके a square minus b square हम लिख सकते that is x square minus one square तीक है अब x raise to four को देखो मैं ऐसा लिख रहूँ x square का square क्यूंकि x raise to four बन जाएगा minus one square का square अभी यहापे भी उपर देख सकते हो a square minus b square का property लग जाएगा तो पर हमें मिल जाएगा a plus b a minus b जो कि है x square minus one square नीचे भी है x square minus one square अब x square minus one square get cancer हमें simply मिल जाएगा five four of x is equals to x square plus one square that is one finally हमने fourth polynomial fourth cyclotomic polynomial भी find कर लिया है अब बज़ गया है सिर्फ last जो कि है five five of x हमें find करना है इसके लिए हमें क्या consider करना पड़ेगा x raise to five minus one is equals to five one of x into five five of x आप x raise to five minus one एक को एजटी से यहां लिख देंगे अब five one of x कितना है x minus one है और हमें find करना है five of x अब five five of x यहीं पे रहेगा और यहाप आप दिख सकते हो x raise to five minus one यह x minus one यहाँ जाएगा तो divide हो जाएगा अब divide करना किसे ही नहीं आता है तो simply long division method है और long division method हमको पता है कैसे करते है इस पर मैंने वीडियो भी बना रखा है आप चाहिए तो link description में देख सकते है तो आप हम simply long division algorithm use कर लेंगे और हम उसका find कर लेंगे आसानी से solution तो long division method यूज़ करने से हमें मिल जाएगा इसका answer 5 of x is equal to 1 plus x plus x square plus x cube plus x raised to the power 4 अब तक हमने 5 cyclotomic polynomial find किये अब तक आपको एक pattern observe हो गया होगा यह क्या चल रहा है आपे ठीक है आपको एक pattern observe हो गया होगा मतलब वह से prime के लिए observe करना है आपको 4 के लिए आप observe मत करो कि pattern वहाँ पे है नहीं जहाँ पे 5 p of x जो कि मैंने आपको उस वीडियो में भी बता है था कि p cyclotomic polynomial is irreducible over q और p cyclotomic polynomial कैसा denote किया जाता है 1 plus x plus dot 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 plus x raised to the power p minus 1 similarly आप 5 of 5 p of x को भी देख सकते हो अगर मेरा वीडियो ने आपको समझने में थोड़ी भी help की हो तो वीडियो को like करे, comment करे, अपने दोस्तों के साथ इसे share करे चैनल पे नहीं हो तो चैनल को subscribe करे मिलते हैं next video अगर मेरा पढ़ाया हुआ आपको समझ में आया है तो like, dislike जरूर कीजेगा ताकि हम समझ पाए कि आपकी पसंद क्या है comment कीजे, share कीजे और सबसे जरूरी बात चैनल को subscribe कीजे thank you so much, love you, take care, bye bye